नमस्कार दोस्तों, आज जो है वो एक ऐसी हमारे मित्र हैं और उन्होंने हमसे पूछ दिया कि जातिवाद क्या है, कास्टिज्म क्या है, what is casteism. UPSC के जैसे कोर्सेस में भी यहाँ पे भी आपको सिलेबस में आता है कि जो जातिवाद क्या है, what is casteism. देखिए दोस्तों, आपको आश्चर्य हो जाएगा कि जातिवाद जो हम कहते हैं, कास्टिज्म जो कहते हैं, कास्टिज्म, तो कास्टिज्म भारत में कहा जाता है कि हिंदू जाति जाति व्यवस्था या हिंदू धर्म में जो जातीय व्यवस्था है, ये क्या है? हिंदू धर्म में नहीं हम कहेंगे, हिंदू जातीय व्यवस्था कह सकते हैं। और दूसरा कारण है कि लेकिन आपको जातीय प्रथा हिंदू समाज की प्रमुख विशेषता लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन मन में प्रश्न आता है और हमारे वो मित्र हैं, उन्होंने प्रश्न किया कि जातिवाद वास्तव में है क्या। देखिए, जातिवाद जो वास्तव में है, जातिवाद को समझने के लिए आपको अंग्रेज को भी समझना पड़ेगा। जब ब्रिटिश इंडिया में रूल कर रहे थे तो वहाँ पर जो है कम्युनिकेशंस, टेलीकम्युनिकेशंस का जो है वो बहुत ही खलल पड़ता था। उस समय में नहीं हुआ करता था। एक गांव से दूसरे गांव लोग चिट्ठी पत्रा पत्राचार करते थे और उस तरीके से जो है सूचना का आदान प्रदान होता था। आपको जानकर हैरानी होगी कि ब्रिटिशर्स ने जातीय जातिवाद को घटाने का कोशिश नहीं किया, बल्कि उन्होंने बढ़ाने का कोशिश किया। इसका कारण यह था कि उनका भी मानना यही था, जब भारत में उन्होंने आया तो जो भारत में आने के बाद उनका भी मानना था कि जातीय वर्ण व्यवस्था से उन्होंने बहुत तरह के फ़ायदे उठाए। फ़ायदे उठाए जैसा कि आप देखेंगे कि जब युगांडा भेजने लगे, जो ईस्ट अफ्रीका है, एक ऐसा छोटा सा अफ्रीकन देश है, जहाँ पे जब अंग्रेज़ों ने आ, आ, ट्रेन की पटरियाँ बिछवाने के लिए पहले इंडिया में बिछाया और उसके बाद जो है युगांडा में, तो फिर युगांडा यहाँ से जो ले गए उनमें अधिकांश आप देखेंगे कि लोहार समाज के लोगों को ले गए। तो तरह तरह के और जो सहूलियत दिया करता था, जैसे कि आपको जो जिसका जाति जो है उसको उस काम में भिड़ाने का प्रयास अंग्रेज़ों के द्वारा किया गया। तो यह एक बात आपको समझ में आएगा। लेकिन आज जो जातिवाद है उसके देखिए, हिंदू धर्म में जो कट्टर जातिवाद आप कहते हैं, तो कट्टर जातिवाद उसी समय में था, बट मतलब 1947 से पहले एक प्रोपेगेंडा के तहत स्टार्ट किया गया था जो कट्टर जातिवाद था। उससे पहले के इतिहास जब आप देखेंगे तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र समाज चारों वर्णों के अंदर बहुत ही समावेश था और बहुत ही प्रेम था। इसका जीता जागता नमूना है कि आपको कई ऐसे इतिहास में मिल जाएंगे जो आज शूद्र समाज के तौर पर स्थापित है समाज में, लेकिन उनके राजा हुए हैं, शासक हुए हैं, उन्होंने भारतवर्ष में शासन किया है और स्वीकार्य था। वो ब्राह्मणों को भी स्वीकार्य था, वो क्षत्रियों को भी स्वीकार था। आप जब झांसी की रानी की बात करते हैं तो झलकारी बाई को भी आपको समझना चाहिए। उसी तरीके से कई ऐसे स्वतंत्रता सेनानी भी हुए, नथु धोबी जी की बात हो या किसी भी समाज लोगों की, तो आपको समझने की आवश्यकता है कि वो सभी समाज से। लेकिन आज जो जातिवाद हो रहा है उसका कारण क्या है, उसका मूल क्या है? दोस्तों, आज जातिवाद जहाँ पे भी हो रहा है, जैसे कि आप बिहार में भी कुछ भाग हम कहेंगे कि जातिवाद से प्रभावित है। बिहार में पूरे समूचे बिहार जो, जो मिथिलांचल वाला पार्ट है वहाँ पे शायद जातिवाद इतना नहीं होता, लेकिन हाँ कुछ जो है वो जब संवैधानिक आरक्षण की जो आ, आ, मापदंड है, जो जाति ही मापदंड रखा गया है, तो यह भी कहीं ना कहीं जातिवाद को कुछ हद तक बढ़ावा देने में मदद करता है। साथ ही आज आप देखेंगे कि जहाँ पे करप्शन अत्यधिक है वहाँ पे जातिवाद भी अत्यधिक है। जैसे नेचुरल रिसोर्सेज का जो खलन होता है, जहाँ से निकाला जाता है कोयला, बालू, पत्थर इत्यादि जो निकालते हैं, उसके वर्चस्व के लिए लोगों को एकत्र होकर जो है एक जाति दूसरे जाति से लड़ते हैं, गोलियां चलती हैं। बिहार में भी ऐसा होता है, झारखंड में भी ऐसा देखने को मिलता है। तो तरह तरह की चीज़ जो जातिवाद के नाम पे होते हैं, इसके कारण पीछे कारण इसका यहाँ पे है। जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि कट्टरता नहीं है, जहाँ पे करप्शन नहीं है, वहाँ पे जातिवाद भी नहीं है। ब्रिटिश उपनिवेशक शासक के दौरान विकसित की गई थी और यह बिना कहे सुने आप देखेंगे कि चाणक्य चंद्रगुप्त को किस प्रकार से राजा बनाया, तो समावेश था, लोगों के अंदर अंडरस्टैंडिंग था और जो एक यूनिटी एंड ब्रदरहुड का भाव था वो भारत में हिंदू धर्म में पहले से ही मौजूद था, लेकिन उसको और बढ़ाया गया, कट्टरता में तब्दील किया गया अब और उसको बहुत ही सुलगाया गया, जिसके बाद यह हो गया कि बहुत सारे लोगों के साथ जो है अत्याचार अनायास ही हो गया और उनके साथ भेदभाव हुआ, छुआछूत हुआ, तरह तरह की कांड हुआ और इसके पीछे भी जो है यही षड्यंत्र था एक प्रकार से। आज भी जहाँ करप्शन है तो बहुत ही सावधानी से कुछ लोग जो है वो अपने जाति का उपयोग करते हैं करप्शन को ढकने के लिए। करप्शन हो सोसाइटी में कहीं पर भी किसी भी प्रकार की नेचुरल रिसोर्सेज का जो है धोखाधड़ी हो तो गोलियां चलाते हैं तो एक पक्ष जो है दूसरे पक्ष के ऊपर अटैक करते हैं। इस तरह का चीज़ जो है आज भी आपको देखने को मिलेगा। तो जातिवाद वास्तव में कास्टिज्म जो है, कास्टिज्म एक ऐसा नैरेटिव है जिस नैरेटिव के बदौलत जो है वह करप्शन को ढका जाता है, यही कास्टिज्म है। एंड सेकेंड पॉइंट जो है कास्टिज्म, देखिए जाति गलत चीज़ नहीं है, जाति जो है वो गलत चीज़ नहीं है, जातीय इतिहास गलत चीज़ नहीं है, जाति के अंदर यूनिटी गलत चीज़ नहीं है, लेकिन जाति का जब दुरुपयोग होने लगता है, देखते हैं कि आज पॉलिटिक्स में भी धर्म का भी उपयोग होता है, तो धर्म का उपयोग होना पॉलिटिक्स में या जाति का उपयोग होना करप्शन में, इन सब तरह के चीज़ को ही हम कास्टिज्म कहते हैं, जातिवाद कहते हैं। ठीक है, जब जातिवाद, लेकिन इसका एक पॉजिटिव प्रोस्पेक्टिव भी है कास्टिज्म का। कास्टिज्म का एक पॉजिटिव प्रोस्पेक्टिव है कि जब हम बात करते हैं अमेरिका जाते हैं तो check and balance form of government की बात करते हैं कि जहाँ पे यदि आप गलत करोगे तो आपके ऊपर कोई ना कोई है, यदि प्रधानमंत्री भी कुछ गलत करते हैं तो उनके ऊपर भी कोई ना कुछ सवाल है, कुछ ना कुछ प्रावधान है। तो इस प्रकार की चेक एंड बैलेंस फॉर्म की जो चीज़ें हैं, आज आप देखते हैं कि जब पुलिस अनियंत्रणता हो जाती है, जब पुलिस प्रशासन वर्ग जो है, प्रशासक वर्ग जो है वो जब किसी गरीब मासूम जनता को तबाह करने की कोशिश करती है तो जातीय समीकरण और जाति का जो एक ग्रुप जो है वो उसको प्रोटेक्शन देती है। तो यह एक प्रकार का चेक एंड बैलेंस फॉर्म भी बन सकता है। जातिवाद जो है, जातिवाद का पॉजिटिव इंपैक्ट भी है, जातिवाद का निगेटिव इंपैक्ट भी है। तो आपको देखना है कि आप पॉजिटिव वाली चीज़ों को अपनाते हो जातिवाद के लिए या निगेटिव चीज़ें, तो दोनों ही क्रिटिकल एनालिसिस भी है और जो है विशेषात्मक जो है वर्णन भी हम कर सकते हैं जातिवाद का। I hope so कि जातिवाद की अंडरस्टैंडिंग आप लोग पाए होंगे, हुआ होगा। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।